Like the video, subscribe to the channel and press the bell icon for latest video update.
Hello dear students from class six, आइए स्टार्ट करते हैं Exercise 9.1 के क्वेश्चन नंबर 6 से। ठीक है, क्योंकि इसके पिछले वीडियो में क्वेश्चन नंबर 1 टू 5 तक सॉल्व करा दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बहुत ही सिंपल है, आपको देख के फिल करना है आपकी। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा मैं यहाँ पर बगल में राइट कर दूंगा। Answer the following, which examples best define a point. इनमें से पॉइंट को सबसे अच्छा कौन सा डिफाइन करता है? रोड लीनियर होता है, फेंस लीनियर होता है, हाउस इतना उसको हम पॉइंट नहीं दिखा सकते हैं। अगर इसके अलावा कुछ और दिया होता तो हम हाउस को पॉइंट कह सकते थे, लेकिन ग्रेन ऑफ सैंड यानी बालू का एक कण, बालू का एक कण ए, इसे हम पॉइंट कह सकते हैं ना। तो इसका जो आंसर होगा फर्स्ट होगा। ठीक है, which object best define a line, line को सबसे अच्छा कौन सा डिफाइन करता है जिसका कभी अंत ना हो, वो क्या है? ओशियन। क्यों? एयरक्राफ्ट रनवे भी हो सकता था ना, लेकिन एयरक्राफ्ट क्राफ्ट रनवे कहीं ना कहीं जाकर समाप्त हो जाता है। ठीक है, और टेन रुपीज का नोट, टेन रुपीज का नोट बहुत ज़्यादा इतना बड़ा होता है, ये तो लाइन सेगमेंट हो गया। ठीक है, दो पार्ट हो गए। तीसरा, which object best define line segment, इसमें से कौन सा सबसे अच्छा लाइन सेगमेंट का उदाहरण है? चेयर तो बिल्कुल नहीं है, टेबल, टेबल ऐसे होता है, ये भी नहीं है। यार्ड स्टिक, फीता जिसे कहते हैं, पैमाना, ए हो गया लाइन सेगमेंट। ठीक है, क्योंकि ये छोटा सा टुकड़ा होता है जिसे से हम कोई वस्तु को मापते हैं। ठीक है, ए यार्ड स्टिक हो गया आपका तीसरा। अब यहां से इसको फिल करना है। Fill in the blanks by choosing the correct word from the list given below. बहुत सारा दिया गया है, लेकिन इसमें से चार, केवल ओनली फोर ही फिल करने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यदि हम इसको फिल कर दें, is a collection of a point. Collection of point कौन सा होता है जिसका indefinite opposite direction, in opposite direction, जिसको हम दोनों अपने उसके अपोजिट डायरेक्शन को एक्सटेंड कर सकते हैं, तो क्या होता है? लाइन। फर्स्ट में फिल करेंगे line. Is an exact location in space, ये तो सिंपल सा है, पॉइंट, पॉइंट जो होता है स्पेस को लोकेशन करता है। Is a part of line with two end point, two end point किसका होता है? लाइन में से टू एंड पॉइंट किसका होता है?
लाइन सेगमेंट का। <clears throat> ठीक है, डी पार्ट देखेंगे। Is part of line that start at one point and goes endlessly in one direction. One point end होता है लेकिन उसका जो एक डायरेक्शन होता है वो बढ़ता चला जाता है, जिसे हम रे कहते हैं। फर्स्ट में लाइन, सेकंड में पॉइंट, थर्ड में लाइन सेगमेंट, फोर्थ में ray. Okay, next question 8, refer to the adjacent figure and answer the following. ये फिगर दिया गया है, इसी में से देख के देखिए collinear point, non collinear point क्या होता है। मैंने बताया था कोलिनियर पॉइंट का होता है जो एक सीधी रेखा में होता है, और नॉन कोलिनियर पॉइंट जो कहीं भी हो। तो सीधी रेखा में कौन सा पॉइंट है? 3 पॉइंट that are collinear, तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा D E F, D E and F. ये क्या है? कोलिनियर पॉइंट। और नॉन कोलिनियर पॉइंट क्या है? इनमें से तीन लिखना ना, कोई भी तीन उठा लीजिए, जैसे G E F, G E and F, ये हो गया आपका सॉल्व। ओके, नेक्स्ट जो है इसमें ट्रू फॉल्स दिखना है। Refer to the adjacent figure, state whether the statement are true और फॉल्स। फर्स्ट है ए दिया गया है, ठीक है, लाइन एम एन जिसे कहते हैं, एम एन, एम एन कह सकते हैं। तो फर्स्ट का जो आंसर होगा A C D, A C E D and B are point on a line A B. Line A B जो है वो क्या है, ये सभी पॉइंट हैं जो दिए गए हैं, तो ये क्या है, ट्रू है। बी देखते हैं, C D B are point on the line segment M N. तो यहाँ पर लाइन सेगमेंट क्या है, एम एन दिया तो नहीं है, फिर भी मान लेते हैं C D B are point, C D B are line किसके हैं, एन एन, जो, अ, लाइन एम एन है उसका क्या है, पॉइंट है, लाइन सेगमेंट का पॉइंट है सी डी बी, तो ये भी हम ट्रू ही कह सकते हैं, ठीक है। C A and D are end point of the line segment A D. A D क्या है, A D, A D end point है लाइन सेगमेंट ए डी का, ये भी करेक्ट है। जब मैंने पहला वीडियो बताया था, बताया था लाइन सेगमेंट क्या होता है, वहां से सभी रूल को बताया था। यदि आप लोगों ने देखा होगा तो अच्छा है, नहीं देखा होगा तो सिर्फ आंसर देख के फिल कर लीजिए, ठीक है, उसका कोई चारा नहीं है।
D, B is point on the ray, B is point, is a point on the ray C D. C D एक रे है, रे नहीं है, ये लाइन सेगमेंट है। रे होता है यहाँ से यहाँ तक, तो सी डी एक लाइन सेगमेंट है, तो ये क्या हो जाएगा, false. E, ray E B is different than ray E A E A. देखिए ई बी ई ए दोनों रे है, डिफरेंट रे है। Ray E B is different than ray E A. E A और ई बी दोनों रे है लेकिन डिफरेंट साइड है, तो ये भी क्या है, ट्रू है। ठीक है, अभी एक और बचा है लास्ट का F part. A is the initial point of A C and A D. A C and A D इसका इनिशियल पॉइंट है। इनिशियल पॉइंट का मीन्स क्या होता है, प्रारंभिक बिंदु। A is the initial point of A C and A D. देखिए आपका एक गलत है, क्यों गलत है, क्योंकि ए सी जो बात किया वो लाइन सेगमेंट है, ना कि रे है। देखिए रे दिखा रहा ना, तो आप लोग यहीं से कहेंगे सही है, देखेंगे यहाँ से तो सही है, लेकिन ये जो तीर लगा दिया रे का तो ये गलत कर दिया, तो यहाँ से एफ पार्ट को हम फॉल्स बोलते हैं। ठीक है, फिल कर लीजिएगा, सिंपल सा है। देखिए अब जो अगली वीडियो में आपको हम पढ़ाएंगे वो है प्लेन। प्लेन से रिलेटेड उसकी प्रॉपर्टी बताएंगे, उसके बाद कितने टाइप के प्लेन होते हैं, फिर उसके बाद आ जाएंगे उसके एक्सरसाइज पर। बहुत ही छोटा तो नहीं है, क्वेश्चन एट है इसमें, फिर भी देखते हैं कि कितना सॉल्व होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन आप छमाही तक का, छमाही यानी कि हाफ ईयरली टोटल चैप्टर जितना है उसमें से फिफ्टी परसेंट आधा चैप्टर आगे से रिवीजन करते रहिएगा, ठीक है, क्योंकि उसका इसी मंथ के लास्ट में हो सकता है आपका हाफ ईयरली एग्जाम ऑनलाइन लिया जाएगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।